नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अगर आप अपनी हड्डियों को फौलाद की जैसा मजबूत बनाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको हड्डियों से संबंधित कोई भी समस्या ना हो, तो आज का ये वीडियो जरूर देखें। दोस्तों, मुझे याद है पहले जब आदमी 60-65 वर्ष का हो जाता था तब जाकर उसे हड्डियों से संबंधित समस्या आनी शुरू होती थी, लेकिन आजकल तो 30-35 वर्ष के आदमी को ही हड्डियों में दर्द रहना शुरू हो जाता है, हड्डियां कमजोर होनी शुरू हो जाती हैं, calcium ki कमी होने लगती है, विटामिन डी की कमी होने लगती है। तो आज के वीडियो में हम समझेंगे कि इसका क्या कारण है, हड्डियां क्यों कमजोर होती जा रही हैं। उसके साथ साथ आपको होम्योपैथी की ऐसी दवाई बताऊंगा जिससे आपकी हड्डियां फौलाद की तरह मजबूत हो जाएंगी। दोस्तों, अगर आपकी उम्र 35 प्लस है और आपके जोड़ों से कड़कड़ की आवाजें आने लगी है, जब आप सीढ़ियां चढ़ते हो घुटनों से कड़कड़ की आवाज आती है, घुटनों में दर्द रहता है या और किसी जोड़ में आपको दर्द रहता है, तो आपको समझना चाहिए कि आपकी हड्डियां कमजोर होनी शुरू हो गई हैं। ऐसी स्थिति में हम इसे अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, हम इसकी उपेक्षा कर देते हैं, इसे भूल जाते हैं। तो अगर आप इसे नज़रअंदाज करोगे तो ये समस्या बढ़ती जाएगी और आने वाले 4 से 5 साल में आपको घुटनों की प्रॉब्लम होने लगेगी। आपको ओस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है, आपको ऑस्टियोपोरोसिस हो सकता है। ऑस्टियोपोरोसिस में हड्डियां अंदर से खोखली हो जाती हैं, थोड़ा सा चोट लगने से ही हड्डियां टूट जाती हैं। ओस्टियोआर्थराइटिस में हड्डियां घिसने लगती हैं, जोड़ घिसने लगते हैं, जोड़ आपस में टकराने लगते हैं, जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं। ये समस्या अगर किसी इंसान को हो जाए तो उसे जीवन भर फिर पेन किलर खाना पड़ता है, दर्द की दवा खानी पड़ती है। इनके बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट होते हैं, किडनी खराब हो जाती है, लीवर खराब हो जाता है। तो अगर आप इस प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं और आप चाहते हैं मुझे जोड़ों से संबंधित, हड्डियों से संबंधित कोई भी समस्या ना हो और मेरी हड्डियां हमेशा स्ट्रांग रहें, तो आपको जल्दी से जल्दी ये दो ब्लड टेस्ट जरूर कराने चाहिए। अगर किसी की उम्र 35 प्लस है और उसे हड्डियों में दर्द रहता है या कड़कड़ की आवाज़ आती है, उसे ये दोनों टेस्ट जरूर ही कराने चाहिए। पहला ब्लड टेस्ट है विटामिन डी का और दूसरा है कैल्शियम का। अगर आपको जोड़ों से कड़कड़ की आवाज़ें आती हैं, अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है, तो निश्चित रूप से आपका विटामिन डी और कैल्शियम कम ही आएगा। दोस्तों, हमारे शरीर को चलाने के लिए कैल्शियम की डेली रिक्वायरमेंट रहती है, जो हमारे शरीर की गतिविधियों को सुचारू रूप से चलाने के लिए जरूरी है। जब हमारे शरीर को डाइट के माध्यम से, खाने के माध्यम से कैल्शियम नहीं मिलता है, तो शरीर अपनी डेली रिक्वायरमेंट अंदर से ही पूरा करने लगता है। हमारा शरीर हड्डियों से कैल्शियम लेने लगता है, जिस कारण से हड्डियां अंदर से खोखली हो जाती हैं, हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, जिस कारण से हड्डियों से संबंधित बीमारी आने लगती है। या हड्डियां इतनी कमज़ोर हो जाती हैं कि अगर आप कहीं पर गिर गए तो हड्डी तुरंत ही चटक जाती है, तुरंत ही टूट जाती है। हड्डियों के साथ साथ आपके दांत भी कमज़ोर होने लगते हैं, बाल भी कमज़ोर होने लगते हैं और जो ये हाथों के नाखून हैं ये भी टूटने लगते हैं। जब कैल्शियम की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है तो आदमी को चक्कर आने लगते हैं, हार्ट प्रॉब्लम हो जाती है और पूरे शरीर में, पूरी मांसपेशियों में दर्द रहने लगता है। अब बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि हम तो कैल्शियम खूब ही खाते हैं, हम दूध पीते हैं, हम अंडा खाते हैं और ऐसे बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स खाते हैं जिसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में है। दोस्तों, अगर आप भरपूर कैल्शियम खा रहे हैं डाइट के माध्यम से, लेकिन अगर आपके शरीर के अंदर विटामिन डी की कमी है तो बिना विटामिन डी के शरीर इस कैल्शियम को एब्जॉर्ब ही नहीं करेगा। तो जितना हमारे शरीर के लिए कैल्शियम जरूरी है उतना ही विटामिन डी भी जरूरी है। दोस्तों, एक स्टडी कहती है कि संसार में दो तरह के आदमी हैं, एक तो वो जो काली स्किन वाले हैं और दूसरे वो जो गोरी स्किन वाले हैं। यानी काली स्किन वाले तो वे लोग हैं जिनके यहाँ गर्मी ज़्यादा होती है और गोरी स्किन वाले वे लोग हैं जिनके देश में सर्दी ज़्यादा होती है। स्टडी ये कहती है कि जो काली स्किन वाले लोग हैं जो इंडिया में रहते हैं, इन लोगों को अपनी विटामिन डी की डेली रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए लगभग दो से तीन घंटे की सूर्य की धूप आवश्यक है। भारत के लोग यदि दो से तीन घंटे तक रोज सूर्य की किरणों के नीचे, डायरेक्ट नीचे रहते हैं तो इससे उनकी डेली रिक्वायरमेंट पूरी होती है विटामिन डी की। लेकिन दोस्तों, जो गोरी चमड़ी वाले लोग हैं उनकी विटामिन डी की डेली रिक्वायरमेंट केवल 30 मिनट में ही पूरी हो जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कि मुझे विटामिन डी का कोई सप्लीमेंट ना लेना पड़े और मैं धूप से ही अपनी डेली रिक्वायरमेंट पूरी कर लूं, तो आपको दो से तीन घंटे तक सूर्य की किरणों के नीचे रहना ही होगा। तो चलिए दोस्तों, अब होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की तरफ चलते हैं। दोस्तों, ये होम्योपैथिक ट्रीटमेंट आप प्रिवेंटिव के तौर पे भी ले सकते हैं और आप इसे तब भी जरूर लें जब आपको ओस्टियोआर्थराइटिस या ऑस्टियोपोरोसिस हो गया हो। और दोस्तों, मैं तो कहता हूं कि जिनकी उम्र 35 प्लस हो चुकी है उन सभी को ये होम्योपैथिक दवाइयाँ जरूर लेनी चाहिए क्योंकि ये आपकी हड्डियों को कमज़ोर होने से बचाती हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ वे कौन सी दवाइयाँ हैं। पहली दवाई का नाम है Homeocal. ये एक पेटेंट होम्योपैथिक दवाई है, एस बी एल कंपनी से बनाती है और मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इस दवाई की 450 ग्राम वाली सेशी ही लेकर आएं। दोस्तों, ये 450 ग्राम वाला पैक आपको काफ़ी सस्ता पड़ेगा और चार से पाँच आदमी अगर इसको लें तो फिर भी ये चार से पाँच महीने तक चल जाएगा। Homeocal का ये पैक आपको लगभग चार सौ पचास रुपये का मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। वैसे तो इसका जो एम आर पी होता है वो छह सौ के करीब होता है, लेकिन अगर आप उसे बोलोगे मेडिकल स्टोर वाले को तो वो आपको इस पे डिस्काउंट भी दे देगा। तो डिस्काउंट हो जाने के बाद में ये लगभग चार सौ रुपये में मिल जाएगा। दोस्तों, ये टैबलेट की फॉर्म में आता है।
इसकी चार चार टैबलेट आपको दिन में तीन बार अपने मुंह में डाल के चूसना है। दोस्तों, इस Homeocal नामक पेटेंट के अंदर चार तरह की होम्योपैथिक दवाइयां हैं। पहले नंबर पे है कैलकेरिया कार्ब, दूसरे नंबर पे है calcaria phos, तीसरे नंबर पे है कैलकेरिया फ्लोर और चौथे नंबर पे है silicea. ये चारों दवाइयां हमारी हड्डियों के लिए बेहद आवश्यक हैं। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, हड्डियों में दर्द रहता है या जोड़ों से आवाज़ आती है, तब तो आप इसको ज़रूर लें। लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपकी उम्र 35 प्लस हो चुकी है, तो भी आप इसे शुरू करें। दोस्तों, दूसरी दवाई है symphytum 30। ये भी हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। सिम्फाइटम को ऑस्टियोपोरोसिस के केस में लिया जाता है। ये जो हड्डियां अंदर से खोखली हो जाती हैं उस प्रॉब्लम को ठीक करती है। दोस्तों, हमारी हड्डियों के अंदर एक जाल बना हुआ होता है। अगर ये जाल हमारा कमज़ोर हो जाए तो हड्डियां अंदर से खोखली होने लगती हैं। तो सिम्फाइटम इस जाल पे काम करता है, इसको मजबूत करता है। अगर किसी व्यक्ति की हड्डी टूट गई है या हड्डी में थोड़ा सा क्रैक आ गया है, हल्का सा, तो सिम्फाइटम लेने से हड्डी बहुत जल्दी जुड़ जाती है। तो दोस्तों, ये दोनों दवाइयाँ आप साथ-साथ भी ले सकते हैं। साथ-साथ लेने से इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। दोनों बहुत ही अच्छी दवाइयाँ हैं आपकी हड्डियों के लिए। आपको इनका रिजल्ट 10 से 15 दिन में दिखना शुरू हो जाएगा, लेकिन आप इनको लगातार 2 से 3 महीने तक ज़रूर लें। दोस्तों, आज का ये हमारा टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे आपसे एक नए टॉपिक के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक भी ज़रूर करें।